स्याद्वादनय षट् द्रव्य गुण पर्याय और प्रमाण का। जड़ कर्म चेतन बंधकारु कर्म के अवसान का। कह कर स्वरूप यथार्थ जग का जो किया उपकार है, उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है। वंदना शत बार है, वंदना शत बार है।
कमठे च धरणेन्द्रे च सोचितं कर्म कुर्वती। प्रभुस्तुल्यमनोवृत्तिः पार्श्वनाथ जिनोस्तु नः। पार्श्वनाथ जिनोस्तु नः। आज मैंने एक विशेष मंगलाचरण एक विशेष प्रयोजन से किया है। आज पार्श्वनाथ भगवान का जन्म कल्याणक है और इसी तरह आठवें तीर्थंकर चंद्रप्रभ भगवान का भी आज जन्म कल्याणक है और जन्म के साथ साथ इन दोनों के दीक्षा कल्याणक भी हैं। ये जो श्लोक मैंने पढ़ा है, ये त्रिषष्टि सलाह का पुरुष चरित्र में आता है और धर्म के दस लक्षण में भी ये क्षमावाणी वाले निबंध में उद्धृत किया गया है। बहुत अच्छा श्लोक है। इस श्लोक का अर्थ ये है कि जो कमठ और धरणेंद्र दोनों अपना अपना कार्य कर रहे थे, लेकिन जिन्होंने दोनों से ही किंचित भी राग या द्वेष नहीं किया, बल्कि तुल्य वृत्ति बनाए रखी, मैं उन पार्श्वनाथ भगवान को भक्ति पूर्वक प्रणाम करता हूँ, वे मेरे हृदय में विराजमान हों।
देखो, एक तो यही वजह है कि मैंने आज ये मंगलाचरण किया है। इसके अलावा भी एक विशेष बात आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये बात मेरे चित्त में क्यों विशेष उपस्थित हुई। भारत सरकार में कल एक विशेष गोष्ठी थी और वो गोष्ठी ये थी कि काशी की संस्कृति क्या है। काशी की संस्कृति आज का एक ज्वलंत मुद्दा है। काशी कॉरिडोर से आप सब परिचित होंगे। तो काशी की संस्कृति क्या है, इस पर भारत सरकार कुछ बड़े बड़े विद्वानों को इकट्ठा करके विचार विमर्श कर रही है। तो कल इस विषय पर बड़ी गोष्ठी थी, तो उसमें सब लोग, बहुत लोग काशी की जो संस्कृति वर्तमान में सारी दुनिया जैसी कह रही है वैसी कह, कहने लगे, लेकिन उनमें से एक मैं भी था उन वक्ताओं में। इसलिए मैंने वहां पर काशी में जैन संस्कृति इस विषय पर अपना वक्तव्य दिया था। और आप लोगों को इसलिए बताना चाहता हूं कि सब लोग यहाँ विद्वान जुड़े हैं। देखो, हम लोगों को काशी की क्या जैन संस्कृति है, अयोध्या की क्या जैन संस्कृति है, इन पर अच्छे शोध निबंध लिखने चाहिए, प्रामाणिक। मैं तो आज ऐसा सोचा था, मैंने ये कई किताबें निकाली, ये कुछ रिसर्च बुक है। ये एक बहुत बढ़िया 400 पेज की किताब है, तीर्थंकर पार्श्वनाथ ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में। एक जर्मन के विद्वान हुए हैं हरमन जैकोबी। हरमन जैकोबी ने एक पुस्तक लिखी है, स्टडीज इन जैनिज्म। उस पुस्तक में उन्होंने बहुत अच्छी तरह ये स्थापित कर दिया, सिद्ध कर दिया, इतिहासकारों ने मान लिया कि पार्श्वनाथ एक पौराणिक महापुरुष ही नहीं थे, बल्कि वे ऐतिहासिक महापुरुष थे। माने वो पुराण के दायरे से मैं डाल करके चीज को जैसा हल्का कर देते हैं वैसी बात नहीं है, बल्कि पार्श्वनाथ एक इतिहास द्वारा स्वीकृत महापुरुष हैं। तो मैंने तो सोचा था कि आपको एक दिन मैं पार्श्वनाथ की ऐतिहासिकता, हम लोग पार्श्वनाथ पर आपने बहुत प्रवचन सुने होंगे, मैं वो नहीं सुनाना चाहता आपको। मैं तो पार्श्वनाथ का जैन इतिहास में क्या योगदान है, इस पर मेरे पास बहुत मैटर प्रामाणिक रखा हुआ है। बहुत सारी दुर्लभ बातें हैं, मैं कभी एक दिन समय निकालकर, आज पूरी तैयारी नहीं हुई, नहीं तो मैं आज ही ये विषय ले लेता, लेकिन अभी आपको सिर्फ संकेत कर दिया ताकि लोगों को आपको पता चले कि पार्श्वनाथ एक ऐतिहासिक महापुरुष हैं। और मैंने कल उस गोष्ठी में इस बात को जोर देकर रखा था कि बनारस की क्या संस्कृति है। आज सारी दुनिया केवल इतना जानती है कि भाई वो तो काशी विश्वनाथ की संस्कृति है, लेकिन वो क्या संस्कृति है और जैन संस्कृति से उसका कितना गहरा संबंध है, ये नहीं पहचानती है। तो मैंने उनसे कहा, मैंने अपनी बात यहीं से शुरू की कि बनारस चार तीर्थंकरों की जन्मभूमि है। वहां पर भदैनी में सुपार्श्वनाथ का जन्म हुआ, भेलूपुर में पार्श्वनाथ का जन्म हुआ, वहीं पर सारनाथ में श्रेयांसनाथ का जन्म हुआ और चंद्रावती में चंद्रप्रभ का जन्म हुआ। चार तीर्थंकरों का जन्म बनारस में हुआ। इसके बाद समंत भद्र की पूरी घटना सुनाई कि समंत भद्र ने किस तरह जिन शासन के झंडे वहां पर गाड़े थे, कितना बड़ा काम समंत भद्र ने बनारस में किया था, वो बताया। इसके बाद गणेश प्रसाद वर्णी, जिनेश जिनेंद्र वर्णी, महेंद्र कुमार न्यायाचार्य, वृंदावन दास जी, कैलाश चंद शास्त्री सिद्धांताचार्य, फूलचंद शास्त्री, सुखलाल संघवी, अमृतलाल जी, खुशाल चंद गोरोलाला, कितने सारे विद्वानों ने क्या क्या काम किया वो बताया। और उसके बाद गणेश वर्णी शोध संस्थान, पार्श्वनाथ विद्याश्रम, भारतीय ज्ञानपीठ, स्यादवाद विद्यालय, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, इन सब में किस तरह से आज भी जैन दर्शन का अध्ययन अध्यापन होता है, वो सब मैंने वहां भारत सरकार में नोट कराया कि आप इस बात को नोट करो कि बनारस का जैन संस्कृति से बहुत गहरा संबंध है।
मैंने ये बात आपको जरा इसलिए भर सुनाई है कि हमारे ये जो सब आप विद्वान सुन रहे हो तो ये जो शोध की चर्चा चल रही है तो कम से कम कुछ काम इस दिशा में भी होना चाहिए। नहीं तो हम लोग बहुत उपेक्षित हो जाएँगे। हमारी हमारा वैभव हमसे छिन जाएगा। इसलिए हमें बनारस में जैन संस्कृति, अयोध्या में जैन संस्कृति, ऐसे विषयों पर एक एक किताब आनी चाहिए। किसी को ये काम करने लायक हैं और बहुत ज़रूरी है प्रमाण इकट्ठे करके बढ़िया बढ़िया किताबें बनानी चाहिए। देखो ये झगड़े तो चलते रहेंगे और सरकार तो वोट बैंक से चलती है, उसे ज़्यादा सत्य से मतलब नहीं होता है, लेकिन विद्वान हमेशा सत्य खोजते हैं। और जब मैंने कल जब कहा तो तभी एक ब्राह्मण विद्वान ने भी कहा हाँ काशी बहुत बड़ी जैन केंद्र रही है। तो इससे सिद्ध होता है कि इसका बहुत बड़ा महत्व है और इत्तेफाक से आज ही पार्श्वनाथ भगवान का जन्म कल्याणक भी आया तो मैंने सोचा मैं अपना लोभ संवरण नहीं कर सका और आज आपको ये दस मिनट मैंने इस घटना के बारे में भी बता दिया। मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ प्रेरणा मिले और इस दिशा में भी कोई कुछ काम करे तो ये बहुत अच्छा रहेगा। चलिए, अब हम हमारी आप्तमीमांसा की कक्षा आगे बढ़ाते हैं। उसमें हम लोग देखो क्या प्रकरण चल रहा है। मैं आपको, मेरे पास शब्द नहीं मिल रहे हैं कि मैं आपको उस उस बात को अच्छे से आपको कह सकूँ, बता सकूँ, पर कोशिश कर रहा हूँ। ये जो हमारा प्रकरण चल रहा है, ये बहुत उच्च कोटि का, गजब का प्रकरण चल रहा है। पहले नित्य एकांत का निराकरण किया, बाद में क्षणिक एकांत का निराकरण किया। क्षणिक एकांत में क्या क्या गजब की, देखो, ये नित्य एकांत और क्षणिक एकांत, इनका खंडन करना ये मज़ाक नहीं है, ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत गहरी बात है। और आप ऐसा मत समझना कि ये कोई सांख्यों का खंडन है, ये कोई बौद्धों का खंडन है। मैं आपको बहुत अच्छे से बता रहा हूँ, हमारे अंदर बहुत सांख्य और बौद्ध भरे पड़े हैं। अभी द्रव्य पर्याय का स्वरूप हम ठीक से नहीं समझ रहे हैं। वस्तु किस कैसे नित्य है, कैसे अनित्य है, ये बात की अब चर्चा आने वाली है। अब हमारी जो चर्चा शुरू होने वाली है, वो ये होने वाली है कि फिर सही स्वरूप क्या है। अब तक तो बताया कि गलत क्या है, नित्य एकांत क्यों गलत है, क्षणिक एकांत क्यों गलत है, अकेले पर्याय। कोई कहता है कि द्रव्य नहीं है, पर्याय ही पर्याय है। कोई कहता है कि पर्याय नहीं है, द्रव्य ही द्रव्य है। लेकिन जैन दर्शन कहता है वस्तु द्रव्य पर्यायात्मक है। ये बहुत, तो द्रव्य पर्यायात्मक कहने का क्या मतलब है, क्या आशय है, अब हम इस पर थोड़ी रस्सा कसी करेंगे, तब हमको सही बात सामने आएगी कि क्या स्वरूप है। ऐसे ही निराकरण नहीं होता है, हल्का मत समझना नित्य एकांत को और क्षणिक एकांत को, बहुत गहरी बात है। और अपने अंदर ऐसे दोष वाले बहुत हमारे साथी मिलेंगे, हमारे ही अंदर ऐसे दोष भरे होंगे, हमें उन्हें दूर करना है। बहुत शांति से इस विषय को समझना है। क्या कहते, देखो तो सही, देखो अभी अपन ने कल क्या पढ़ा था, कल अपन ने ये पढ़ा था कि वो कहते हैं कि उत्पाद का हेतु है और व्यय का हेतु नहीं है। देखो जरा सोचना कैसी गजब की बात। वो कहते हैं कि व्यय का हेतु नहीं होता, नाश का हेतु नहीं होता, नाश तो वस्तु का स्वभाव है, उत्पाद का हेतु होता है। और उत्पाद में भी एक और गजब की बात डाली उन्होंने कि उत्पाद भी कोई विरूप विसदृश उत्पाद हो ना तो उसका हेतु होता है, सदृश उत्पाद का हेतु भी नहीं मान पा रहे। बड़ी गजब की बात है ये। अब जैन आचार्यों ने उनसे कहा कि जब दो उत्पादों, ये इंपॉर्टेंट लाइन सुनना ध्यान से, जब दो उत्पादों में कोई संबंध ही नहीं है तो कौन सदृश कौन विसदृश, इसका कैसे निर्णय करोगे? तुमने कहा कि उत्पाद सदृश उत्पाद हो तो हेतु नहीं चाहिए, विसदृश उत्पाद हो, बड़ा परिवर्तन आए, जैसे ये पेपर है, अब ये पेपर, पेपर की पर्याय आती जाती है तो आपको पता नहीं चलता है, लेकिन इस पेपर की राख पर्याय जब आ जाएगी ना, मान लो ये अभी जल जाए, देखो समझना, उनकी बात समझना, आपको हम अपनी समीक्षा करनी है हमें। वो क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे, देखो फिर सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट बात, बौद्ध दर्शन का कहना है कि नाश अहेतुक होता है। उस क्यों नाश तो नेचुरल है, नाश अपने आप हो जाता है, वस्तु का स्वभाव, उसके लिए कोई कारण नहीं चाहिए। और उत्पाद के लिए कारण चाहिए। और उत्पाद भी दो तरह का होता है, एक सदृश उत्पाद, एक विसदृश उत्पाद। सदृश उत्पाद में भी हेतु नहीं चाहिए, विसदृश उत्पाद में हेतु चाहिए। जैसे ये पेपर है तो ये पेपर की अगली पर्याय भी पे, हर क्षण इसकी पर्याय बदल रही, ये पेपर हर क्षण नष्ट हो रहा है, हमारे स्थूल उपयोग में दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ये बार बार नया नया पेपर आता है, हर पल हर पल नया पेपर आता है। जिस पेपर पर मैंने नोट्स बनाए हैं आज सुबह से, वो 36 बार नष्ट हो गया है, फिर भी वो मेरे सामने है, वही नोट्स है, देखो कैसा अचंभा है। तो वो पेपर की पेपर रूप वो की वो पर्याय आती है, इसको तो कहते हैं सदृश उत्पाद। लेकिन ये पेपर जल जाता और राख बन जाती, तो इसको कहते हैं ये राख बनना विसदृश उत्पाद है। तो कहते हैं इस विसदृश उत्पाद के लिए हेतु चाहिए। हेतु कहाँ चाहिए? नाश को नहीं चाहिए और सारे उत्पाद को भी नहीं चाहिए, केवल विसदृश उत्पाद को हेतु चाहिए। तो जैन आचार्यों का अब तर्क सुनो। पहली बात, जब दो उत्पादों के बीच, जब दो पर्यायों के बीच कोई संबंध ही नहीं है, जब सर्वथा ही क्षणिक है, सर्वथा, देखो मैं ये भी आपसे कहना चाहता हूं, ये सर्वथा शब्द पर जरा ध्यान देना। ये दो शब्द मैंने आपको स्यात पर ध्यान देना सिखाया, अब थोड़े दिन मेरे को सर्वथा पर ध्यान दिलाना सिखाना है कि सर्वथा करने से क्या होता है। कि वो जब वो सर्वथा ही क्षणिक मान रहे हैं, सर्वथा क्षणिक, तो एक पर्याय का दूसरी पर्याय के साथ कोई कनेक्शन नहीं बचा। इनकी भाषा में कहो तो अन्वय, निरन्वय, निरन्वय नाश, उसका कोई अन्वय नहीं बचता है, तो वो जो नाश हुआ वो निरन्वय हुआ। तो जब दो नाश अलग-अलग ही है तो कौन नाश समरूप है और कौन विरूप है, यही कैसे तय होगा? कौन किसकी संतति है ये कैसे तय होगा? जब दो ही अलग-अलग ही है बाबा, जब सर्वथा ही अलग-अलग है, तो ये इसकी संतान है इसके सदृश ये निर्णय कैसे होगा? तो पहली बात तो सदृश और विसदृश उत्पाद की अवधारणा नहीं बनती है। और दूसरी गजब की बात यह है कि उत्पाद और व्यय, ये तो एक ही है भाई साहब। पूर्व पर्याय की अपेक्षा उसी का नाम व्यय है और उत्तर पर्याय की अपेक्षा उसी का नाम उत्पाद है। चीज़ दो कहाँ है? अब आपको उत्पाद व्यय द्रव्य की थ्योरी समझनी है। अब हमारी ये चर्चा चलेगी, उत्पाद व्यय द्रव्य, ये थ्योरी समझ। उत्पाद व्यय द्रव्य क्या होता है ये हमें समझना है। उत्पाद व्यय द्रव्य एक ही समय में तीनों है। तस्मात् तत्वम त्रयात्मकम, वस्तु त्रयात्मक है। एक समय में वस्तु में तीनों चीज़ें हैं, उत्पाद भी, व्यय भी और द्रव्य भी। और यदि व्यय अहेतुक है तो उत्पाद सहेतुक नहीं हो सकता। उत्पाद को भी अहेतुक, देखो जैसे तराजू के दो पलड़े होते हैं ना, देखो एक लाइन आ रही है शास्त्र में, नामो नामो तुलांतयो, उत्पाद व्यय का के बारे में एक पंक्ति आ रही है टीका में, अष्टसहस्री में, नामो नामो तुलांतयो, के जैसे तराजू के पलड़े एक ऊँचा हो रहा है और दूसरा नीचे हो रहा है। ऊँचा होने का कारण अलग होगा और नीचा होने का कारण अलग होगा। बहुत बढ़िया उदाहरण है। तराजू के दो पलड़े हैं, एक पलड़ा नीचा हो रहा है और एक ऊँचा हो रहा है, तो ऊँचा होने का कारण अलग है और नीचा होने का कारण अलग है। अरे एक ही हेतु से एक पलड़े में तराजू है और एक पलड़े में एक किलो का बट्टा रखो, तो एक किलो का बट्टा रखना एक हेतु है। एक हेतु से ही एक पलड़ा नीचे आ रहा है और दूसरा पलड़ा ऊपर जा, ऊपर जाने का हेतु भी वही एक किलो का बाट है और नीचे आने का हेतु भी वही। उत्पाद और व्यय का अलग अलग हेतु नहीं होता। कमरे में से अंधेरा गया, उजाला आया, अंधेरे का व्यय हुआ, उजाले का उत्पाद हुआ, और इन दोनों का हेतु अलग अलग चाहिए। अंधेरा भगाने के लिए अलग हेतु होगा, उजाला करने के लिए अलग हेतु होगा। अरे एक दीपक जलाना इससे दोनों काम हो गए, उत्पाद और व्यय और द्रव्य तीनों एक है। अभी आपको बहुत गहराई में थोड़ा सा मैं दो चार गाथा है आपको प्रवचन सार की भी सुनाने वाला हूँ। इधर उधर के मैंने बहुत सारे संदर्भ इकट्ठे किए हैं। आज का मेरा सारा दिन उत्पाद व द्रव्य के नाम रहा। <laughs> आज मैंने बहुत उत्पाद व द्रव्य पढ़ा है, बहुत सारी गाथाएँ देखी है, बहुत आनंद आया है। सारी टीका इसी से भरी पड़ी है। उत्पाद व द्रव्य नहीं समझा तो नित्यकांत, अनित्यकांत और स्यादवाद ये कुछ भी क्लियर नहीं होगा। इसलिए जैन दर्शन में क्या द्रव्य पर्यायात्मक वस्तु का सही स्वरूप है वो हमको आपको शांति से समझना है। क्या कहना चाहते हो, कैसा कहना चाहते भले आदमी तुमने उत्पाद का हेतु माना और व्यय का हेतु नहीं माना, लेकिन उत्पाद और व्यय तो जिसे पूर्व पर्याय की अपेक्षा व्यय कहते हैं उसे ही आगामी पर्याय की अपेक्षा उत्पाद कहते हैं। वही चीज है। देखो आपको दो तीन चीजें पढ़ता हूं मैं, शांति से सुनो। देखो क्या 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 द्रव्य क्या है, उत्पाद क्या है, व्यय क्या है, वस्तु। देखो अपन तत्व का स्वरूप समझने बैठे हैं यहाँ पर। वस्तु का क्या स्वरूप है, कैसी वस्तु है, ये अपन को थोड़ा ठंडे दिमाग से निष्पक्ष होकर के समझना है। क्या उत्पाद होता है, क्या व्यय होता है। उत्पाद व्यय द्रव्य युक्तम सत, प्रत्येक पदार्थ प्रति समय विद्यमान हो, इसके लिए ये जरूरी है, ये अनिवार्य है कि उसमें प्रति समय उत्पाद भी हो, व्यय भी हो, द्रव्य भी हो। उत्पाद के बिना व्यय नहीं होता, व्यय के बिना उत्पाद नहीं। ऐसा नहीं होता कि उत्पाद तो हो रहा है, व्यय नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो सकता। अब इन पर सब पर थोड़ा सोचना है, इन पर थोड़ा होमवर्क करना है। क्या ऐसा पॉसिबल है कि उत्पाद हो व्यय ना हो? क्या ऐसा पॉसिबल है कि व्यय हो और उत्पाद ना हो? और तीसरी पॉइंट तो और भी जबरदस्त है, क्या ऐसा संभव है कि उत्पाद हो, व्यय हो और द्रव्य ना हो?
उत्पाद, व्यय, द्रव्य तीनों अविनाभावी है। अब ये कैसे है? ये कोई कम बात नहीं है, ये सिद्धांत समझने के लिए फिर कसना पड़ेगा दो दिन। <laughs> उत्पाद, व्यय, द्रव्य। और देखो, व्यय क्या, व्यय किसे कहते हैं? मैंने ओरिजिनल परिभाषाएँ ढूंढी है। पूज्यपाद आचार्य की नहीं, के लक्षण बहुत प्रसिद्ध है। पूज्यपाद आचार्य लिख रहे हैं, पूर्व भाव विगमनम व्यय, तत्वार्थ सूत्र के पाँचवें अध्याय की टीका में। पूर्व भाव विगमनम, देखो काय का व्यय किसका होता है? व्यय किसका होता है? पूर्व भाव विगमनम व्यय, पूर्व भाव का विगमन होना वो व्यय है। द्रव्यम अवस्थिति, द्रव्यम अवस्थिति तद भावाव्ययम नित्यम। वस्तु अपने स्वभाव को नहीं छोड़ती है परिणमन करते करते भी, बस इसी का नाम नित्यता है। वस्तु, ये ये गजब, नित्यता किसका नाम है? फिर वही लाइन, द्रव्य रूप करी सर्व थिर, पर जय थिर है कौन? द्रव्य पर्यायात्मक वस्तु का हमको आपको सबको थोड़ा शांति से स्वरूप समझना है। और ऐसा लिखा है पंचास्तिकाय गाथा <clears throat> चौवन कि ये विरुद्ध प्रतीत होते हुए भी अविरुद्ध बात है। सत का विनाश होता है कि नहीं होता है? बोले एक अपेक्षा से सत का विनाश होता है। कोई कहे सत का विनाश होता है तो हाँ कर देना, कोई कहे नहीं होता है तो भी हाँ कर देना। अरे ऐसे कैसे? बोले यही तो अनेकांतवाद का सौंदर्य है। और असत का उत्पाद होता है? बोले हाँ होता है। बोले नहीं होता है? हाँ नहीं होता है। ये विरुद्ध होकर भी अविरुद्ध व्यवस्था कैसे है, ये हमको देखो सुनो। अब एक लाइन बहुत महत्वपूर्ण, गुण परिणमनशील होने के कारण उत्पाद व्ययमयी कहलाते हैं। गुण, ये लाइन मेरे को बहुत खास लगी, मैंने एज it is लिखी है। गुण परिणमनशील होने के कारण उत्पाद व्ययमयी कहलाते हैं, किंतु टंकोत्कीर्ण न्याय से देखा जाए तो वे कभी अपने स्वरूप को न छोड़ने के कारण नित्य भी कहलाते हैं।
देखो दोनों जगह कहला, ये जो अपन कह देते हैं ना, वो तो कहते हैं, अरे कहते ही कहते हैं, झूठ थोड़ी कहते हैं, नित्य भी कहते ही हैं, अनित्य भी कहते ही हैं। अगर आप देखो ऐसा लिखा है, पर्यायार्थिक नय से देखा जाए तो कुछ नित्य कुछ नित्य है ही नहीं, पूरी वस्तु अनित्य ही अनित्य है। तो ऐसा लिखा, पर्यायार्थिक नय से देखा जाए तो पूरी वस्तु अनित्य ही है, नित्य कुछ है ही नहीं। और द्रव्यार्थिक नय से देखा जाए तो पूरी वस्तु नित्य ही है, अनित्य कुछ है ही नहीं। क्या देखने का नज़रिया बदलते ही कैसे चीज़ दिखती है, देखो तो सही। तो क्या नित्यता कैसी है, वस्तु में नित्यता कैसी है, हमको भाव भाषण होना चाहिए। मैं आपको जो कहना चाह रहा हूँ ना, हम नित्य हैं अनित्य हैं तो कैसे हैं, ऐसा हमको भाव भाषण होना चाहिए। देखो और क्या लिखा प्रवचन सार गाथा 201, कितनी बढ़िया बात लिखी। उत्पाद व्यय द्रव्य। देखो एक ही पर्याय में, जैसे देखो ये उंगली है, ये उंगली टेढ़ी हुई तो वक्रता का उत्पाद हुआ। देखो सुनो, ये ये सिद्ध सेन आचार्य का उदाहरण है, सन्मति सूत्र में दिया है। वो राजा विक्रमादित्य की सभा में समझाया था उन्होंने एक बार उत्पाद व्यय द्रव्य। आचार्य सिद्ध सेन ने एक बार विक्रमादित्य की सभा में उत्पाद व्यय द्रव्य समझा रहे थे और सारे सभासद सुन रहे थे। तब उन्होंने ये उदाहरण दिया कि सुनो, ये उंगली है, ये उंगली देखो, ये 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 क्या हुआ, वक्रता का उत्पाद और रिजुता का, रिजुता का व्यय, रिजुता का व्यय हुआ, वक्रता का उत्पाद हुआ, लेकिन उंगली उंगली पहले भी थी और अभी भी है, इसका नाम द्रव्य है। अभी ये आप्तमीमांसा में आने वाली है, बहुत बढ़िया दो तीन कारिकाएँ आने वाली है। उत्पाद व्यय, अब जो चार कारिकाएँ पाँच कारिकाएँ इस परिच्छेद की बची हैं, वे सारी ये बताती है कि क्या उत्पाद व्यय द्रव्य का स्वरूप है, नित्यानित्यात्मक वस्तु कैसी है वास्तव में, कितना उसका नित्यता का कैसा स्वरूप है, उसकी अनित्य। फिर सुनो ये लाइन, वस्तु की नित्यता का वास्तव में स्वरूप कैसा है, कैसी है वो नित्यता।
कैसी है वो अनित्यता, ये हमको आपको समझना है। हम यहाँ पर अभी वीक हैं, नित्यता कैसी, अनित्यता कैसी, ये ये समझा रहे। प्रत्येक वस्तु में प्रति समय, देखो और एक लाइन लिखी, उत्पाद व्यय द्रव्य तीनों एक समय में है, समय भेद नहीं है, एक समय में उत्पाद व्यय द्रव्य तीनों है। और इतना ही नहीं, अभी एक और गजब की बात लिखी है, ये लिखा तीनों में वास्तव में स्वरूप भेद भी नहीं है, मात्र लक्षण भेद है। ये क्या कह दिया देखो, उत्पाद का लक्षण अलग है, व्यय का लक्षण अलग है, द्रव्य का लक्षण अलग है, पर उत्पाद व्यय द्रव्य तीन चीज नहीं, एक ही चीज है, एक ही समय में है। ये क्या कमा, एक छोड़ोगे तीनों छूटेगी। अभी ये तीनों को अविनाभावी सिद्ध करने वाले हैं। एक छोड़ोगे तो तीनों छूटेगी और एक पकड़ोगे तो तीनों पकड़ना है। तीनों में स्वरूप भेद नहीं है, तीनों एक समय में, एक ही समय में, उत्पाद का समय भिन्न और व्यय का समय भिन्न, ऐसा नहीं है दो समय, एक समय पहले समय में उत्पाद होता होगा, दूसरे में व्यय होता होगा, ऐसा नहीं है। उत्पाद व्यय द्रव्य तीनों एक समय में पाए जाते हैं, तभी तो वस्तु त्रयात्मक है। केवल इनमें लक्षण भेद होने से भिन्न भिन्न बताया है। पूर्व पर्याय का नाश वो व्यय कहलाता है, आगामी पर्याय का उत्पाद वो आगमन उत्पाद कहलाता है, और दोनों पर्यायों में के हो जाने पर भी स्वरूप से च्युत वस्तु नहीं होती है, इसका नाम द्रव्य है। ये ये सूत्र बहुत अच्छा है तत्वार्थ सूत्र का, तद भावाव्ययम नित्यम। तत्वार्थ सूत्र का ये सूत्र नित्यता को समझने के लिए बहुत काम का है। तद भावाव्ययम नित्यम, वस्तु अपने भाव का कभी व्यय नहीं करती है, पर्याय का व्यय कर दे, तद भाव अव्ययम, वस्तु अपने भाव का कभी व्यय नहीं करती है, ये उसकी नित्यता है। तद भावा व्ययम नित्यम। ऐसी ये बहुत बढ़िया अभी अपन और चर्चा करेंगे उत्पाद व्यय द्रव्य की। ये बढ़िया अच्छा प्रकरण है, आप भी सब इसको पढ़कर भी बैठो, पहले से भी पढ़कर बैठो, आगे पीछे, और खूब उत्पाद व्यय द्रव्य इस विषय की थोड़ी सी गहरी स्टडी करो और आप भी कुछ मेरी बात में जोड़ो, कहो। ये विषय बहुत कठिन है, आप्तमीमांसा को समझना वो कोई मजाक काम नहीं है। मैं भी कोशिश भर कर रहा हूं, आप ऐसा मत समझना कि मुझे पूरी आप्तमीमांसा समझ में आती है और ऐसा कुछ नहीं है। मेरे को भी बहुत कम, मैं कोई और पढ़ाने वाला मिले तो हम पढ़ लेवे ऐसी है ये। लेकिन जब तक कोई योग नहीं बैठ रहा तो अपन आप सबके साथ में चर्चा कर रहे हैं, ऐसा समझना इसको। तो अब अपन एक कारिका अगली पढ़ते हैं, देखो फिर ये चर्चा और करते रहेंगे, बहुत बढ़िया चर्चा है। कारिका नंबर पचपन, कल हमने चौवन कारिका पढ़ ली, आज पचपन नंबर की कारिका पढ़ते हैं। क्या कह रहे हैं देखो। विरोधान्नोभयैकात्म्यं स्याद्वाद न्याय विद्विषाम् अवाच्यतैकान्तेऽप्युक्तिर्नावाच्यम इति युज्यते। ये कारिका पूरी आप्तमीमांसा में दस बार आई है, हर परिच्छेद में आई है। आप्तमीमांसा में दस परिच्छेद हैं और ये कारिका एक ऐसी कारिका है कि जो बिना कुछ फर्क के कॉमा फुल स्टॉप का भी अंतर नहीं है और हर परिच्छेद में ये कारिका पाई जाती है। दो मत आते हैं, एक मत ये कहता है, दूसरा ये कहता है, फिर तीसरा क्या कहता है, चौथा क्या कहता है, ये बात बताने के लिए, उसकी समीक्षा के लिए ये पचपन नंबर की कारिका है। तो नित्य एकांतवादी कहते हैं वस्तु सर्वथा नित्य है। ये सर्वथा शब्द बहुत विशेष है। देखो, वस्तु नित्य है बोलने में दिक्कत नहीं थी, सर्वथा नित्य बोल दिया, बस यही सर्वथा ही शब्द में दोष है। स्यादवाद अमृत है। जब भी कभी कोई दार्शनिक सुलझेगा तो वो स्यादवाद से सुलझेगा। मैं तो मेरे बहुत जो अन्य दर्शन के विद्वान मित्र साथी हैं, उनसे मेरा बहुत प्रेम है, मुझे वे बहुत अच्छे लगते हैं, मैं खूब उनसे चर्चा करता हूँ, मुझे मेरे साधर्मी जैसे ही वो लगते हैं और मैं उनको कहता रहता हूँ कि आप स्यादवाद एक बार स्वीकार करो तो सब व्यवस्था बहुत बढ़िया बन जाएगी, आप सुलझ जाओगे, और नहीं तो नहीं सुलझ पाओगे, ये पक्की बात है। देखो, विरोधात पंचमी विभक्ति एक वचन, विरोधात हेतु बन गया, विरोध होने के कारण, विरोधात प्लस न प्लस उभयैकात्म्य, उभय एकात्म्य, उभय माने उभय माने नित्य और क्षणिक, नित्यता और क्षणिकता दोनों को एक साथ यदि कोई मानना चाहे, एक व्यक्ति नित्यता को सर्वथा मान रहा था, एक क्षणिकता को सर्वथा मान रहा था, और यदि कोई तीसरा व्यक्ति नित्यता और क्षणिकता इन दोनों को एक साथ स्वीकार करना चाहे तो ये भी संभव नहीं है, क्योंकि इनमें तो परस्पर विरोध है, इनमें तो जबरदस्त विरोध है। नित्यता हो तो अनित्यता कैसे हो, अनित्यता हो तो नित्यता कैसे हो। निरपेक्ष की बात है, याद रखना। स्यादवादी भी दोनों मानते हैं, पर वो सापेक्ष मानते हैं। सर्वथा नित्यता, सर्वथा नित्यैकांत और सर्वथा अनित्यैकांत, ये दोनों भी नहीं बन सकते हैं, क्योंकि इनमें परस्पर विरोध है। यदि नित्यता सर्वथा है तो सर्वथा क्षणिकता नहीं हो सकती, और यदि सर्वथा क्षणिकता है तो सर्वथा नित्यता नहीं हो सकती। इसलिए जो व्यक्ति स्यादवाद न्याय से विद्वेष रखते हैं, देखो स्यादवाद को न्याय लिखा, ये भी बड़ा, कहीं न्याय कहते हैं, कहीं नीति कहते हैं। जो स्यादवाद के न्याय से द्वेष रखने वाले लोग हैं, उनके यहाँ उभय एकांत भी नहीं बन सकता है, क्योंकि स्यादवाद से उन्हें द्वेष है। स्यादवाद लगाते तो बन जाता, स्यादवाद को छोड़ करके करते हैं, इसलिए बन नहीं सकता, क्योंकि दोनों में बड़ा भयंकर विरोध है। कैसे अंधेरा उजाला दोनों एक साथ कैसे हों? विरोधात कैसे, इनमें विरोध है। नित्यता और क्षणिकता एक साथ नहीं रह सकते।
और अवाच्य तैकांते, और यदि अवाच्यता का एकांत स्वीकार किया जाए, अवाच्यता ऐकांते, अवाच्यता का एकांत सप्तमी एक वचन सती सप्तम्याम, अवाच्य एकांत मानने पर अवाच्य एकांते पी उक्तिर्ना तो नहीं कहा जा सकता। अवाच्यम इति, अवाच्य ऐसा भी, ये भी सही नहीं होगा, इसलिए ये भी सही नहीं है। अवाच्य एकांत भी सही नहीं है, युक्ति संगत नहीं है, क्योंकि यदि अवाच्य एकांत कहा जाए तो अवाच्य शब्द से भी उसे वाच्य नहीं बनाया जा सकता। सर्वथा अवाच्य भी हम उसको कह नहीं सकते। बहुत बढ़िया है। विरोधात्नो भयैकात्म्यम स्याद्वाद न्याय विद्विषाम अवाच्यतैकांतेप्युक्तिर नावाच्यम इति युज्यते। जो स्यादवाद न्याय से विद्वेष रखते हैं, उनके यहाँ उभय एकांत की बात भी नहीं बैठती है, क्योंकि इन दोनों में तो परस्पर विरोध है। और अवाच्य एकांत की बात भी इसलिए नहीं युक्ति संगत सिद्ध होती है, क्योंकि फिर तो अवाच्य शब्द से भी उसको वाच्य नहीं बनाया जा सकता है। उसको अवाच्य शब्द से ही सही। देखो सर्वथा शब्द कितना खतरनाक है। सर्वथा लगा दिया तो अवाच्य शब्द से भी हम वाच्य नहीं बोल सकते उसको, ऐसी गजब की बात है। और अगली कारिका देखो, ये तो दस बार आई है तो इसकी चर्चा तो हमारी चली रही है, लेकिन अगली कारिका पढ़ के देखते हैं। बहुत मार्मिक कारिका है, कारिका नंबर छप्पन। नित्यम तत्प्रत्यभिज्ञानात् नाकस्मात् तदविच्छिदा। क्षणिकं काल भेदात्ते बुद्ध संचर दोषतः। जो इस कारिका को समझ जाएगा ना, उसको नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए। ये कारिका जो समझ जाए, वो समझ लो बहुत कमाल कर दिया, बहुत बहुत गजब की कारिका है। दस दिन इस पर माथा पच्ची करे और तब भी समझ में आ जाए तो समझ लेना सस्ते में समझ में आ गया। बहुत द्रव्य पर्यायात्मक नित्यानित्यात्मक वस्तु क्यों है, कैसी है, ये सब रहस्य इसमें भरा पड़ा है। बड़ी सुंदर इसकी टीका है, बहुत अच्छे इसमें रहस्य भरे पड़े हैं, ये आज नहीं हो सकती पूरी। बस जरा सा अर्थ बता देता हूँ, चर्चा इस पर कल करेंगे। बहुत अच्छी कारिका है। देखो, नित्यम तत् तत् माने वह वस्तु, तत् माने वह वस्तु वह वस्तु नित्यम नित्य है, वह वस्तु नित्य है। प्रत्यभिज्ञानात्, क्योंकि प्रत्यभिज्ञान होता है, और प्रत्यभिज्ञान, अब ये प्रत्यभिज्ञान समझाने के लिए मुझे चाहिए दस पंद्रह मिनट, देखो करेंगे, अभी अर्थ बता रहा हूँ। वस्तु नित्य है क्योंकि वह प्रत्यभिज्ञान का विषय है, और ये प्रत्यभिज्ञान अकस्मात नहीं है, ये ये निराधार नहीं है। अकस्मात माने, अकस्मात माने यहाँ अकस्मात का अर्थ है ये कोई निराधार नहीं है, प्रत्यभिज्ञान फालतू नहीं है। बहुत से दर्शन प्रत्यभिज्ञान को फालतू कहते हैं। बहुत दर्शनों में प्रमाण की चर्चा आई है, लेकिन वे लोग प्रत्यभिज्ञान को प्रमाण नहीं मानते हैं। बहुत दर्शन, बहुत दर्शन प्रत्यभिज्ञान, वे प्रत्यक्ष को, अनुमान को, आगम को, इन सब को प्रमाण मानने वाले दर्शन हैं, लेकिन प्रत्यभिज्ञान को प्रमाण मानने वाले दर्शन प्राय नहीं है। जैन दर्शन ने स्मृति और प्रत्यभिज्ञान को प्रमाण माना है, ये जैन दर्शन की मौलिक then है। ये बहुत खास बात है, बड़ा इंपॉर्टेंट विषय है। और जैन दर्शन का कहना है कि यदि हम स्मृति, देखो मैं बता चुका हूं खूब, जब हमारी न्याय दीपिका वगैरह की कक्षा हुई कि परोक्ष प्रमाण के पांच भेद है, स्मृति, प्रत्यभिज्ञान, तर्क, अनुमान, आगम। तो यदि स्मृति नहीं होगी, प्रत्यभिज्ञान नहीं होगा, तो तर्क, अनुमान, आगम ये भी नहीं बनेंगे। इसलिए प्रत्यभिज्ञान को प्रमाण मानना जरूरी है। देखो इसमें बहुत बात है जो मुझे लगता नहीं अभी हो पाएगी, इसकी चर्चा अपन कल ही करेंगे तब अच्छा रहेगा। अभी तो अब आज आप लोग बोलो कुछ तब अच्छा रहेगा। कि इसका अर्थ एक बार बोल दूं, इसका अर्थ भर बोल देता हूँ, एक लाइन जो बहुत तीव्र बुद्धि होंगे, एक एक लाइन बोल देता हूँ अर्थ की, बिल्कुल अधूरी नहीं छोड़ना चाहिए, कल किसने देखा। देखो, इसका अर्थ यह है, वस्तु प्रत्यभिज्ञान का कारण होने से नित्य है, और ये प्रत्यभिज्ञान निराधार नहीं है, ये सब प्रमाण है, इसलिए वस्तु नित्य है। और वस्तु काल भेद होने के कारण क्षणिक है। ओ हो हो हो, ये बहुत ऊँची बात कही है। वस्तु काल भेद होने के कारण क्षणिक है, नहीं तो उसमें बुद्धि का संचार ही नहीं हो सकेगा। चलो चर्चा करेंगे कल। <laughs> चलो।
हाँ किसी का कोई प्रश्न हो तो रख सकते हैं। अभी हमने फिफ्टी फाइव नंबर की गाथा कारिका पढ़ी और फिफ्टी सिक्स नंबर की भी कारिका भी हमने पढ़ी, जिसमें अद्भुत जिन्होंने न्याय दीपिका को ध्यान से पढ़ा होगा उनको तो थोड़ा थोड़ा संकेत हुआ होगा कि क्या अद्भुत तर्क इसमें अनित्यता के लिए दिया है।
हाँ।
बाकी कल हम इस पे चर्चा करेंगे और बाकी अभी किसी को कोई बात रखनी हो तो आप हैंड रेज कर सकते हैं।
अनित्यता के लिए भी और संदेश जी नित्यता के लिए भी।
जी।
अभी कल कल खुलासा होगी, एक प्रत्यभिज्ञान से वे दोनों चीजें सिद्ध करेंगे, नित्यता भी और अनित्यता भी। वो एक गहरी बात है।
अच्छा। जी।
बहुत बढ़िया, वो है, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया।
जी। हाँ किसी को कोई बात रखनी हो तो आप लोग हैंड रेज कर सकते हैं।
कहो आप लोग जो ध्यान में आ रहा सो कहो, जोड़ो कुछ इसमें, चर्चा को बढ़ाओ आगे कुछ ना कुछ थोड़ी सी।
बिल्कुल। जरूरी नहीं है प्रश्न ही हो, जितना समझ में आया हो उसको बता भी सकते हैं आप।
हाँ हाँ हाँ
प्रज्ञा दीदी कुछ कह रही हैं।
हाँ हाँ प्रज्ञा बोलो। मैंने प्रज्ञा के काम की एक बात वो भी कही है, बनारस में जैन संस्कृति, अयोध्या में जैन संस्कृति। हाँ प्रज्ञा बोल।
हाँ सुना मैंने बहुत जरूरी है अ, क्योंकि अ, काशी में अब तो कोई रहा ही नहीं।
हाँ हाँ।
जैनों की बात करने वाला भी कोई रहा नहीं। अभी मुझे वो अ, कौन है वो अ, सौ से नाम है उनका, मिश्रा है शायद, वो मिले थे।
हाँ हाँ।
वो कह रहे थे कि काशी में अ, जैनों की बात करने वाला कोई है नहीं तो कुछ होना चाहिए।
हाँ मैं ये चाहता हूँ कि एक किताब आनी चाहिए, काशी में जैन संस्कृति। बढ़िया अच्छी स्टैंडर्ड की प्रामाणिक शोध पत्रों के साथ में बहुत बढ़िया किताब एक आनी चाहिए, काशी में जैन संस्कृति। और उसको फिर सबको हम दे सकें, लोग देख सकें, प्रमाण लगे हों इतिहास के, पुराण के, शिलालेखों के, जैनेतर ग्रंथों में भी जैन दर्शन की बातें वहाँ पर आई है बहुत सारी।
हम्म।
और ऐसे ही एक किताब आनी चाहिए, अयोध्या में जैन संस्कृति।
वहाँ जो घाट है ना घाट उसका एक घाट का नाम भी जैन घाट है।
हाँ हाँ जैन घाट है वहाँ पर। और वर्तमान में भी बहुत चीज़ें वहाँ पर जैन दर्शन की हैं, ऐसी बात नहीं, अभी भी पाँच संस्थाएँ वहाँ पर है।
तो भी
भारतीय ज्ञानपीठ भी वहीं बना करा, बहुत सारी बातें है वो।
हम लोग जाते नहीं है चाचा वो यही कह रहे थे कि आप लोग आते ही नहीं हो घूमने भी नहीं आते हो देखने नहीं आते हो पढ़ने नहीं आते हो जैन लोग आते ही नहीं।
मैं एक बार, मैं एक बार बीस दिन बनारस लगातार रह के आया हूँ।
अच्छा।
बीस बीस दिन बनारस रहा था। संपूर्णानंद में कार्यक्रम था और पार्श्वनाथ की जन्मभूमि पर ही ठहरा था। और वहीं पर आराम से मैं रोज सुबह वहीं पूजा प्रक्षाल करता था और वहीं से यूनिवर्सिटी जाता था, भोजन भी वहीं करता था। बीस दिन रहा। और मैंने ये सब चारों तीर्थंकरों की जन्मभूमियों की वहाँ वंदना की है। बनारस की यात्रा सब लोग करो, बहुत अच्छी जगह है, दर्शन करने लायक जगह है। और बड़ी अच्छी अच्छी हमारी वहाँ संस्थाएँ हैं, उनको एक दफे देखो। लोग इधर उधर घूमने जाते हैं, बनारस घूमने के लिहाज से भी बहुत अच्छी जगह है। अरे सारनाथ देखो, अशोक स्तंभ देखो, कैसा महावीर स्तंभ है वो, आपको पता चलेगा। लोग ये वो ये भी नहीं पता वो अशोक स्तंभ जैन है पूरा का पूरा। वहाँ सारनाथ में म्यूज़ियम है बहुत सुंदर, जैन तीर्थंकरों की प्रतिमाएँ भरी हुई है और कितने सारे मेरे पास इस किताब में बहुत प्रमाण भरे पड़े हैं। और हरमन जैकोबी की किताब भी वो स्टडीज़ इन जैनिज्म बहुत बड़ी किताब, बहुत बढ़िया किताब है। उस किताब ने ही जैन धर्म को ऐतिहासिक सिद्ध किया। महावीर महावीर नाम लेते थे सब। हरमन जैकोबी की किताब से पहले यही माना जाता था कि भाई देखो इनके पुराण भले कुछ भी कहे, पर इतिहास तो यही कहेगा कि महावीर भगवान ने जैन धर्म चलाया। लेकिन वो हरमन जैकोबी का उपकार है कि उसने सबकी जबान बंद की, अब कोई नहीं कह सकता कि महावीर ने जैन धर्म चलाया।
एक दिन कभी पार्श्वनाथ की ऐतिहासिकता पर बात करेंगे देखो।
और चाचा
बी सागर जी।
हाँ शैलेश।
एक प्रश्न पूछ लूँ संदेश?
हाँ हाँ बोलो बोलो बेटा।
चाचा उत्पाद द्रव्य की बात कर रहे थे ना तो
हाँ ये करो, ये अच्छे से करो।
हाँ तो आ, हम लोग जनरली ये बात करते हैं कि उत्पाद और व्यय ये दोनों पर्याय में होते हैं इसलिए वो एक के बाद एक होते हैं।
हाँ। वाह।
कार्य तो पर्याय में होता है लेकिन वो एक्चुअली द्रव्य में हो रहा है ना जो कार्य हो रहा है उसको पर्याय हम कहते हैं पर वो द्रव्य में हो रहा है इसलिए वो एक समय में दोनों हो पा रहा है क्योंकि पर्याय तो दोनों बदल गई उत्पाद की और व्यय की तो अलग अलग है पर वो एक समय में इसलिए है क्योंकि वो द्रव्य में होती है।
हाँ। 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 अब हाँ सुनो। प्रवचन सार गाथा नंबर 201 मैं यथावत पढ़ रहा हूँ। उत्पाद व्यय द्रव्य, ये तीनों पर्याय के अंश हैं, द्रव्य के नहीं, परंतु पर्याय द्रव्य में रहती हैं, इसलिए द्रव्य का ही उत्पाद व्यय द्रव्य कहते हैं। ये ये बहुत गजब की पहेली है।
दोनों
बात को हमें ठीक से, मैं इसीलिए ज़ोर दे रहा हूँ, हम आप थोड़ा वस्तु की नित्यता कैसी है, अनित्यता कैसी है, ये हम समझें। ऐसे भी कह देते, ऐसे भी कह देते हैं, ये भी कह देते हैं कि नित्य कुछ नहीं है, ये भी कह देते हैं क्षणिकता कुछ नहीं है, तो क्या है वो? पर, पर्यायार्थिक नय की आँखें ऐसी है कि वो कहेगा कि उसे नित्यता कुछ दिखती नहीं, पूरी वस्तु अनित्य है। द्रव्यार्थिक नय से देखो तो पूरी वस्तु नित्य ही है, उसे अनित्यता कुछ नहीं दिख रही, लेकिन है दोनों वहाँ पर। नित्यता अनित्यता दोनों कैसे वस्तु में एक साथ है, ये जब हम समझेंगे तब हमें स्यादवाद ठीक से समझ में आएगा।
बी सागर जी बी
हाँ भाई साहब
हाँ हाँ दीदी, हाँ दीदी।
आपने ये बोला ना
विमला बहन।
हाँ
प्रत्यभिज्ञान नहीं मानोगे तो कुछ नहीं बनेगा।
हाँ
तो प्रत्यभिज्ञान में नित्यता और अनित्यता दोनों ही सिद्ध हो जाती हैं क्योंकि भूतकाल की स्मृति वो धौव को बताती है नित्यता को बताती है और वर्तमान का <clears throat> जो ज्ञान तो वो वो अनित्यता को बताती है।
ये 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 हाँ यही विषय। हाँ हाँ बराबर।
मतलब प्रत्यभिज्ञान में नित्यता अनित्यता दोनों का जोड़ होगा तभी वो प्रत्यभिज्ञान बनेगा।
बराबर। बनेगा। ये, यही मैं कह रहा था कि प्रत्यभिज्ञान दोनों को सिद्ध करे। अभी कल मैं आपको थोड़ा टीका का अंश पढ़ के सुनाऊँगा। ये नित्यता देखो, बहुत प्रयोजन भूत विषय चल रहा है। हमारा द्रव्य पर्यायात्मक हमारा स्वरूप कैसा है, मैं कौन हूँ, कैसा हूँ, ये हमारी शुद्ध तत्व मीमांसा चल रही है। और ये अभी मैं कल थोड़ा सा जिनको प्रत्यभिज्ञान का स्वरूप पता नहीं है ना, वो घबराए नहीं, मैं कल मैं वो भी बताऊँगा। कल मैं प्रत्यभिज्ञान प्रमाण क्या होता है वो भी थोड़ा सा बताऊँगा। अब बताकर वो कैसे द्रव्य है, कैसे उत्पाद्य है, मैं अभी और पढ़ूँगा। अभी मैं इस वक्त मेरी टेबल के जो और काम होते थे ना पहले, सब रोक दिए अभी मैंने सारे के सारे। अभी मैं भी इसी में डूब गया हूँ, मेरे को भी आनंद आ रहा है। तो अभी मैं और उत्पाद व्यय बहुत पढ़ने वाला हूँ। आज भी रात पढ़ूँगा, कल फिर पढ़ूँगा और कल फिर थोड़ी चर्चा इसकी और करूँगा।
प्रवचन सार की आठवीं और नौवीं गाथा भी ज़रूर पढ़ना।
ठीक है, ज़रूर से ज़रूर पढ़ूँगा, ज़रूर से ज़रूर।
क्योंकि वो तद तदभावावयम नित्यम जो सूत्र दे रहे हैं ना आप तो उसको सिद्ध करेगी आठवीं नौवीं गाथा।
हाँ ज़रूर से ज़रूर पढ़ूँगा दीदी,
हाँ प्रवचन सार की।
ज़रूर से ज़रूर।
चलो ठीक है।
भाई साहब आप अभी 201 नंबर की गाथा बता रहे थे प्रवचन सार जी की 101
हाँ ठीक। हाँ हाँ दो सौ एक।
भाई साहब 201 से तो चरणानुयोग सूचक चूली का प्रारंभ हो जाती है।
देखो, प्रवचन सार गाथा 201 मूल गाथा है। उपादठिधि भंगा विज्जन्ते पज्जये सुपज्जाया दव्येई संति नियदम तम्मा दव्वम हवदी सव्वम।
भाई साहब
उत्पाद, व्यय और द्रव्य तीनों पर्यायों में है, द्रव्य में नहीं, किंतु पर्याय द्रव्य में है, इसलिए द्रव्य का, का ही सब कुछ है ऐसा कहते हैं।
भाई साहब 100 101 है ये गाथा।
101 है तो ये गलत प्रिंट गलत प्रिंट तो नहीं हो गया?
गलत मैं
ठीक है ठीक है फिर।
हाँ एक तो एक गाथा है। एक दो
अच्छा अच्छा ठीक है भैया करेक्ट कर लेना मेरे
दो सौ एक में तो ये दो सौ एक में तो ये है कि उत्पाद अपने जन्म क्षण में अपने षटकारक से होता है।
हाँ। ठीक है ठीक है ठीक है।
मैं अपने जन्म क्षण में अपने से कारण से वह होता है वो दो सौ एक में है।
ठीक है ये ये है ना अशुद्ध छपा मैं इसको सही करता हूँ। ये गाथा नंबर 101 है ठीक है।
एक है हाँ।
बहुत बढ़िया धन्यवाद संदेश भैया वेरी गुड संदेश कितनी मेहनत करता है।
और है ना विशाखा जी? विशाखा जी आप पंचाध्यायी है ना?
हाँ
पूर्वाध और उसकी पाँच सौ छह गाथा के आगे जो नय दिया है ना उसमें उनने वहाँ द्रव्य को भी पर्यायार्थिक नय का है ध्रुव को भी पर्यायार्थिक नय का विषय बनाया है।
जी हाँ। <laughs> हाँ ये।
मैंने कहा एक एक द्रव्य के तुमने तीन अंश किए ना तो
अरे मैंने अभी ये यही तो 101 गाथा में पढ़ा उत्पाद व्यय द्रव्य तीनों पर्याय के हैं।
हाँ क्योंकि तुमने एक को तीन अंश किए तो जब जब उत्पाद में अंश पर्यायार्थिक नय का विषय है तो तीसरा अंश भी पर्यायार्थिक नय का विषय होगा।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
ये पंचाध्याय में है।
तो बहुत बढ़िया। तो अब हमको सबको अगले 24 घंटे उत्पाद व्यय द्रव्य पढ़ना है।
हाँ।
जी। बिल्कुल। हाँ प्रदीप जी
तो आज का समय हो गया। हाँ।
हाँ अंतिम प्रदीप जी फरीदाबाद से हैं, बीच में कुछ कह रहे हैं।
अच्छा ठीक। हाँ ठीक है।
हाँ जी।
जय जिनेन्द्र सभी को। भाई साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने आज एक बहुत बढ़िया बात कही जो बहुत अच्छी लगी कि ये चारों स्थानों पे ज़रूर जाएँ।
हाँ सुना हाँ ज़रूर।
आपसे बढ़िया आपसे बढ़िया गाइड नहीं मिलेगा कोई।
हाँ हाँ।
जाके तो आ चुके पर आप जो है हमें दो चार पाँच दिन के लिए ले चलो सबको बहुत लाभ रहेगा आपके होने से।
सही है। हाँ। ठीक है, बनाओ एक प्रोग्राम, सब लोग बनारस चलो, अपन सब चलते हैं।
हाँ। दो चार पाँच दिन के लिए बना लो आपसे बढ़िया गाइड नहीं मिलेगा हमें सही समझने के लिए।
नहीं नहीं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
शिविर शिविर लगानी पड़ेगी।
बनारस ने सम्मेद शिखर बनाया, अयोध्या ने सम्मेद शिखर बनाया।
हाँ, बहुत।
देश की बड़ी बड़ी संस्थाओं ने वहाँ शिविर लगानी चाहिए एक्चुअल में तो। साल में दो बार शिविर लगाना चाहिए।
हाँ ये क्या बात कही वेरी गुड
अयोध्या में और काशी में दोनों जगह, तभी उसका थोड़ा महत्व अपने समाज में आएगा।
बहुत बढ़िया कहा शैलेश जी। देखो, ये विषय मेरा तो आप्तमीमांसा चल रही थी, ये तो अपना साइड में टॉपिक आ गया, लेकिन ये साइड में आया ज़रूर है, पर ये विषय बहुत महत्वपूर्ण है और कभी इस पर शांति से, गंभीरता से विचार करना चाहिए। इन जगहों की जो हमने उपेक्षा कर रखी है, हमने, हमारी समाज ने, उसके कारण हमारे जैन वैभव की बहुत क्षति हो रही है। देखो, वैभव कहते ही वैभव जी का हैंड रेज हो गया।
हाँ वैभव जी कह रहे हैं कुछ।
निज निधि निज में बताई यह अनंत उपकार है। उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है। वंदना शत बार है। वंदना शत बार है। हे जिनवाणी भारती तो ही जपो दिन रैन। जो तेरी शरणा गहे सो पावे सुख चैन। जावाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक। सोवाणी मस्तक नवो सदा देत हो ढोक, सदा देत हो ढोक।